जल ही जीवन है, धरती इससे ही धन है। आत्मनिर्भर भारत बनाना है, एक एक बूंद को बचाना है। जल संरक्षण, भूजल का पुनः भरण,
ग्राम में जितने भी जल निकासी के स्रोत हैं उन सब का ग्राम के इर्द गिर्द प्राकृतिक जल स्रोतों में जल भंडारण किया जा रहा है।
जल प्रबंधन व संरक्षण से संबंधित विशेष ग्राम सभाओं का आयोजन, स्थानीय स्तर पर फील्ड टेस्ट किट द्वारा पानी की गुणवत्ता जांच, ग्राम पंचायत के रजिस्टर में पेयजल संपत्ति का पूर्ण विवरण, ग्राम जल एवं स्वच्छता समिति की नियमित बैठक व कार्य योजना।
इस जल समिति की मासिक बैठकें आयोजित की जाती है तथा पानी से संबंधित जो भी कार्य होते हैं उसके बारे में निर्णय लिए जाते हैं।
अगर आपके गांव में पानी की सफाई, आपूर्ति, प्रबंधन और संरक्षण के लिए महत्वाकांक्षी कार्य किए गए हैं तो बधाई हो। आपकी पंचायत है जल पर्याप्त ग्राम पंचायत।
तिरुचिरापल्ली यानी त्रिची, कावेरी नदी के किनारे स्थित यह प्रसिद्ध जिला तमिलनाडु की प्रिय राजधानी चेन्नई से कुल 320 किलोमीटर दक्षिण में है। सांस्कृतिक और वास्तुकला धरोहर से सुशोभित त्रिची तमिलनाडु का भौगोलिक केंद्र है और अपने कई बाजारों, प्राचीन मंदिरों और शिक्षा केंद्रों के लिए जाना जाता है। त्रिची में 35 ग्राम पंचायतों से सम्मिलित है मंचनलूर ब्लॉक। इस ब्लॉक में 6 गांव के एक छोटे से कस्बे इरुंगुलूर में किए गए एक अनूठे प्रयास ने सबको प्रभावित किया है। मुख्य शहर से 20 किलोमीटर दूर स्थित इरुंगुलूर पंचायत में लोगों को स्वच्छ पेयजल उपलब्ध कराने के लिए पंचायत ने टेक्नोलॉजी का एक अद्भुत प्रयोग किया, जिससे लोगों में खूब उत्साह आया है। गांव में पानी के संचार को सरल करने के लिए सेल फोन से चलने वाले मोटर सिस्टम लगाए गए। इन हाईटेक मोटर्स को किसी भी दूरी से केवल अपने मोबाइल फोन से ऑन या ऑफ का बटन प्रयोग करके ऑपरेट किया जा सकता था। इस तरह पूरी पंचायत में साफ पानी समय से और आसानी से पहुंचाया जाने लगा। 9,367 लोगों की आबादी वाली इस पंचायत में कुल 2,782 घर हैं और इन घरों की पानी की जरूरत को पूरा करने के लिए गांव में कुल 27 overhead tank, 24 mini overhead tanks और 7 भूतल सरोवर हैं। इनके द्वारा पंचायत में स्थित 156 सार्वजनिक नल और 1,193 घरेलू कनेक्शंस द्वारा सभी को साफ पानी पहुंचाया जाता है। आज से कुछ साल पहले यह कार्य बहुत चुनौतीपूर्ण था, जिसका मुख्य कारण था इन पानी की टंकियों का गांव से दूरी पर स्थित होना। पहले इन्हें शुरू या बंद करने के लिए ऑपरेटर्स के आने जाने में जहां एक और समय और पानी दोनों की बर्बादी होती थी, वहीं उन्हें जंगल और हाईवे पार करके जाने में काफी मुश्किल भी होती थी। इसके अलावा इन टंकियों के ओवरफ्लो होने से इकट्ठे होने वाले पानी में मच्छर पनपते थे जो कि गांव में बीमारी का कारण बनते थे। लेकिन कुछ साल पहले इन चुनौतियों से जूझने के लिए पंचायत ने एक महत्वपूर्ण फैसला लिया, जिससे गांव की इस समस्या को सरल रूप से हल किया गया। आज से करीब 4 साल पहले गांव के मुख्य मैकेनिक ने इस नई टेक्नोलॉजी के बारे में सुझाया। इस सुझाव पर पंचायत ने एक ग्राम सभा में इस प्रस्ताव को रखा और गांवों से विचार विमर्श करने के बाद ग्राम सभा ने इस अनोखे सुझाव को अपनाने का फैसला लिया। इस फैसले को लागू करने से पहले गांव में कुछ शंकाएं भी थीं।
முன்னாடிலாம் வந்து நாங்கள் டெலிஃபோன் ஆப்ரேட்டர் வரதுக்கு முன்னாடி நாங்கள் வந்து ரொம்ப கஷ்டப்படுவோம்.
सेल सिस्टम से पहले हमें बहुत सारी समस्या थी। हम समय समय पर जांच करते थे, रात में हम अच्छी तरह सो नहीं पाते थे, अच्छी तरह से खाने में भी सक्षम नहीं थे।
நைட்டும் பகலுமா குடியேற்றத்துக்காக அலைஞ்சிட்டு வருவோம். தூக்கம் இருக்காது, சரியான தூக்கம் இருக்காது, சரியான சாப்பாடு இருக்காது, ரொம்ப கஷ்டப்படுவோம். எங்களுக்கு வந்து இப்போ மொபைல் ஆப்ரேட்டிங் சிஸ்டம் வந்து 4 வருஷத்துக்கு முன்னாடி தான் எங்களுக்கு
मोबाइल सिस्टम को लगभग 4 साल पहले पेश किया गया था। मुख्य मैकेनिक ने हमें यह मोबाइल सिस्टम रखने के लिए सुझाव दिया, कहा यह एक अच्छा विचार होगा।
எங்கள் மெக்கானிக் வந்து இதோட மோட்டார் மெக்கானிக் வந்து இதை சரி இது நல்லாயிருக்கும், அப்படின்னு சொன்னாங்க.
तो पंचायत प्रमुख ने फैसला किया कि हम इसे कहीं उपयोग करने की कोशिश करेंगे।
அதுக்கப்புறம் தலைவர் அவங்க வந்து சரி ஃபஸ்ட்டு ஒரு டைம் ட்ரையல் பார்ப்போம் அப்படின்னு சொல்லிட்டு பரதாக்குடியில் வந்து இதை ஃபஸ்ட்டு இன்ட்ரடியூஸ் பண்ணாங்க.
तो हमने इसे प्रादा गांव में एक मोटर पंप कमरे में आजमाया।
அப்போ வந்து நாங்கள் எங்கே இது ஃபெயிலியர் மாடுதோ அப்படிங்கிற ஒரு அச்சத்தோடு தான் இதை ஃபஸ்ட்டு நாங்கள் இன்ட்ரடியூஸ் பண்ணோம்.
जब हमने वहां कोशिश की तो हमें डर था कि यह असफल होगा, लेकिन यह एक अच्छा प्रयास साबित हुआ।
அதுக்கப்புறம் இதோட பெனிஃபிட்ஸ் நல்லா இருந்தது.
यह फायदेमंद लग रहा था।
ஏன்னா நாங்கள் ரொம்ப அலைய தேவையில்ல.
इससे ओवरफ्लो सफलतापूर्वक कवर किया गया, क्योंकि पानी की बर्बादी ही मुख्य मुद्दा था।
இன்னொரு மெயின் ப்ராப்ளம் வந்து இந்த தண்ணி வெளியேறுங்கிற பிரச்சனை ரொம்ப இல்லாமல் இருந்தது. ஏன்னா தண்ணி வந்து ரொம்ப அத்தியாவசிய பொருளாக இருந்ததுனால நாங்கள் அதை எப்படி சேவ் பண்ணுறது அப்படிங்கிற ஒரு முயற்சியில் இதை இன்ட்ரடியூஸ் பண்ணோம் ஃபஸ்ட்டு.
यही कारण है कि हमने इस प्रणाली को पेश किया था।
அப்போ வந்து அவங்க தலைவர் அவங்க தான் வந்து சொன்னாங்க, சரி இது நல்லாயிருக்கும், நம்ம இதுக்குன்னு ஒரு சொல்லிட்டு அதுக்கப்புறம் மற்ற ஏரியாக்குள்ளேயும் இதை வந்து நாங்கள்
तो हमारे पंचायत प्रमुख ने कहा यह एक अच्छा विचार है और इसलिए हम इसे अन्य गांवों में भी लगाने की कोशिश करेंगे।
कुल 27 ओवरहेड टैंक्स में से 8 मुख्य टैंकर को चुना गया और उनको इस प्रणाली से जोड़ने के लिए काफी सर्वेक्षण के बाद 3 cellphone operated meter units Coimbatore से मंगवाए गए। इन यूनिट्स को चलाने के लिए एक मामूली से GSM SIM card की आवश्यकता होती है। इसके लिए आवश्यक राशि स्टेट फाइनेंस कमीशन द्वारा प्रदान की गई। इसकी प्रक्रिया भी एकदम सरल और साधारण है। एक निर्धारित नंबर पर कॉल किया जाता है, जिससे यूनिट में लगे सर्वर मोटर को ऑन या ऑफ कर सकते हैं ताकि यह प्रणाली सुचारू रूप से चल सके। हर यूनिट में 3 लोगों को एक्सेस दिया जाता है। यह निर्धारित एडमिन्स कॉल करके बहुत ही सरलता से इस रिमोट कंट्रोल मोटर को ऑन या ऑफ कर सकते हैं, जिससे मोटर को किसी भी समय चलाकर पानी की जरूरत को पूरा किया जा सकता है। मोटर का सफल इस्तेमाल और पानी के रिसाव या ओवरफ्लो से होने की परेशानी से बचने के लिए इसमें एक अनोखा SMS द्वारा चालित नोटिफिकेशन सिस्टम भी दिया गया। इसके अलावा पंचायत के द्वारा लगाए गए यूनिट्स मोटर में आई गड़बड़ी या बिजली जाने पर अपने एडमिन्स को समय पर एक SMS द्वारा अलर्ट करते हैं। इन टैंक्स और मोटर्स का ध्यान रखने के लिए पंचायत ने 3 फुल टाइम OHT operators और 7 पार्ट टाइम OHT operators को नियुक्त किया है। गांव में लगी सारी टंकियों को साफ सुथरा और नियंत्रित करने के लिए 50 से ज्यादा लोगों की टीम बनाई गई, जो पानी की टंकियों को साफ सुथरा रखते हैं और क्लोरीन पाउडर से ट्रीट करते हैं। इस तरह इस विशिष्ट कार्य द्वारा रोजगार का सृजन भी हुआ।
इस प्रणाली के चलते इरुंगलूर के निवासियों को समय पे पानी पहुंचाया जाता है और यह भी सुनिश्चित किया जाता है कि वह पानी पीने लायक क्वालिटी का हो। इसके चलते गांव में सभी स्वस्थ, दुरुस्त और संतुष्ट है। इस सफल प्रयोग के फलस्वरूप इरुंगलूर पंचायत अब यही यूनिट्स गांव के अन्य क्षेत्रों में भी लगाने का प्रयास कर रही है। इस विशेष प्रयास ने बहुत ही सरलता से गांवों में चल रही एक लंबी समस्या का सफल हल ढूंढा। इसका श्रेय गांव के लोगों को जाता है, जिन्होंने अपने विकास के लिए खुद कदम उठाया और नए भारत की नई महत्वाकांक्षाओं का हिस्सा बने। ऐसा कर इरुंगलूर के लोगों ने साबित किया है कि जहां चाह वहां राह है।
आइए आपको लेकर चलते हैं आंध्र प्रदेश के चित्तूर जिले के चित्तूर मंडल में, जहां के लोगों ने अपनी पानी की दिक्कत को हमेशा हमेशा के लिए दूर कर दिया। पानी से होने वाली बीमारियां भी खत्म हो गईं और घर घर सस्ता और साफ पानी मिलने लगा। ये एक पुरस्कृत पंचायत है। इसे दीनदयाल उपाध्याय पंचायत सशक्तिकरण पुरस्कार मिला है। स्वच्छ निर्मल जल, यही जल जीवन का आधार है। लेकिन हमारे देश के कई हिस्से ऐसे हैं जहां जीवन की ये मूलभूत जरूरत या तो उपलब्ध नहीं है और अगर है तो इस्तेमाल करने लायक नहीं है। ऐसा ही एक राज्य है आंध्र प्रदेश। देश के दक्षिणी हिस्से में बसे इस राज्य के अधिकतर हिस्से में सूखे और खारे पानी की समस्या है। अब से कुछ समय पहले तक यहाँ पीने का साफ पानी मिलना भी एक चुनौती थी। यहाँ जमीन के नीचे मौजूद पानी में स्वास्थ्य के लिए हानिकारक लौह तत्व और फ्लोराइड की मात्रा बहुत ज्यादा थी। गांवों में तो हालात और भी चिंताजनक थे। ऐसी विपरीत परिस्थितियों में BNR पेटा ग्राम पंचायत ने गांव वालों के लिए साफ पानी मुहैया कराने का संकल्प लिया। चित्तूर जिला परिषद और RWS ग्रामीण जल आपूर्ति और स्वच्छता के आर्थिक सहयोग से BNR पेटा ने कोशिशें शुरू की और BNR पेटा में पहला रिवर्स ऑस्मोसिस प्लांट यानी RO plant लगाया गया। इस प्लांट को लगाने के लिए जमीन और भवन निर्माण का पूरा खर्च ग्राम पंचायत ने ही किया। इस सफल कोशिश ने चित्तूर मंडल प्रजा परिषद की 8 पंचायतों को भी RO plant लगाने के लिए जागरूक किया। इससे चेरलोपल्ली, कुच्चीवेणु, अपत्थाकम, मुत्तुकुरु और पालरू सहित आसपास की तमाम पंचायतों को साफ पानी का रास्ता मिल गया।
अगला नंबर चित्तूर मंडल प्रजा परिषद में स्थित कुच्ची वेणु ग्राम पंचायत का था, जिसने आरओ वाटर प्लांट के लिए घर घर जाकर लोगों से उनकी समस्याएं पूछीं। इसके बाद लोगों को पानी की वजह से होने वाली बीमारियों और स्वास्थ्य को हो रहे नुकसान के बारे में जागरूक किया गया। लोगों से बात करने के बाद आरओ प्लांट लगाने की जरूरत पुख्ता हुई। साफ पानी और उससे होने वाले फायदे के बारे में भी पूरी जानकारी दी गई। जोर शोर से जागरूकता अभियान चलाया गया। ऐसे ही आसपास के करीब सभी पंचायतों ने आरओ वाटर के लिए कोशिशें शुरू कर दी। आरओ प्लांट लगाने का तरीका बहुत साधारण है। आरओ प्लांट लगाने को लेकर ग्राम सभा मिलकर फैसला लेती है, जिसे पंचायत के सामने रखा जाता है और फिर फंड के लिए कोशिशें शुरू की जाती हैं। पंचायतों को जिला परिषद, सांसद निधि कोष और स्थानीय प्रशासन से आंशिक तौर पर फंड उपलब्ध कराया जाता है, जिसके बाद पंचायत ग्रामवासियों की सुविधा अनुसार आरओ प्लांट के लिए पंचायत की भूमि आवंटित कर देती है। साथ ही भवन निर्माण की जिम्मेदारी भी पंचायत की ही होती है। गांव की जनसंख्या के आधार पर आरओ प्लांट की क्षमता तय की जाती है। आमतौर पर प्रति घंटे 1000 लीटर की क्षमता वाला आरओ प्लांट लगाया जाता है। यहां से गांव के लोग सिर्फ 2 रुपए में 20 लीटर तक पानी ले सकते हैं, जबकि 20 लीटर मिनरल वाटर के लिए बाजार में 35 से 40 रुपए खर्च करने पड़ते हैं।
ఉప్పు నీళ్ళు రావడం వల్ల అనారోగ్యానికి పాటుపడ్డారు.
बुजुर्ग, बच्चे सभी बुखार से पीड़ित हुआ करते थे।
చిన్నపిల్లలు, పెద్దలు కడుపు నొప్పి, వామిటింగ్స్, జ్వరాలు ఇదంతా వస్తూ ఉన్నాయి.
खारे पानी की वजह से उन्हें उल्टियाँ और पेट दर्द हुआ करती थी।
ఇప్పుడు ఆర్ఓ నీళ్ళు రావడం వల్ల మాకు చాలా ఆరోగ్యంగా బాగానే ఉన్నారు.
जब से आरओ प्लांट लगा है, सभी स्वस्थ हैं।
చిన్నపిల్లలకి కానీ పెద్దోళ్ళకి కానీ ఆరోగ్యంగా ఉన్నారు.
हम यही पानी खाना बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं।
తిండి తినడానికి కూడా ఆ నీళ్ళే యూజ్ చేస్తున్నాము.
अब हम सब स्वस्थ हैं।
మాకు చాలా ఆరోగ్యంగా ఉన్నాయి.
सस्ता पानी मिलने की वजह से गांव वाले सिर्फ पीने के लिए ही नहीं, बल्कि खाना बनाने में भी आरओ प्लांट के साफ पानी का ही इस्तेमाल कर रहे हैं। रिवर्स ऑस्मोसिस प्रक्रिया से एक घंटे में करीब 1000 लीटर तक साफ पानी मिलता है। इस प्रक्रिया के दौरान करीब 60 से 70% पानी बर्बाद भी होता है और 2 यूनिट बिजली प्रति घंटे की खपत होती है। इसे चलाने के लिए सिंगल फेज बिजली की जरूरत होती है। आरओ सिस्टम इन 2 सिलेंडरों के जरिए पानी को कीटाणु मुक्त कर पीने योग्य बनाता है। आरओ प्लांट को एक बार में 2 घंटे के लिए चलाया जा सकता है। अतिरिक्त पानी को रिजर्व रखने के लिए 2000 लीटर की क्षमता वाला एक वाटर टैंक लगाया गया है, जिससे ग्रामीण किसी भी समय आकर पानी ले सकते हैं।
एक के बाद एक चित्तूर मंडल प्रजा परिषद की कई ग्राम पंचायतों ने तेजी से पहल की और देखते ही देखते ज्यादातर पंचायतों में आरओ प्लांट लग गए। आरओ प्लांट से गांव के लोग अपनी जरूरत के मुताबिक पानी ले सकते हैं। कई पंचायतों में तो स्मार्ट कार्ड से पीने का पानी लेने की सुविधा भी उपलब्ध है। आरओ प्लांट का रखरखाव और संचालन भी बहुत आसान है। प्लांट की देखरेख के लिए एक प्रशिक्षित स्टाफ नियुक्त किया गया है, जिसे ग्राम पंचायत की तरफ से हर महीने वेतन मिलता है। समय समय पर यह स्टाफ आरओ सिस्टम को ऑन करता है, जिससे टंकियों में पानी भरना शुरू होता है। पानी के मानक स्तर पर शुद्धता, प्लांट का रखरखाव और मरम्मत उसी की जिम्मेदारी है। और जब टंकी में पानी भर गया तो वो आरओ सिस्टम को बंद करता है। बिजली है या नहीं, टंकी में पानी कितना बचा है, इन सभी बातों का ध्यान रखता है। आरओ प्लांट को लगाने में करीब 29 लाख रुपए का खर्च आया। साफ पानी पाकर इन ग्राम पंचायतों की तस्वीर बदल गई है। अब बीमारी नहीं, खुशियां घर में आती हैं। सस्ता साफ पानी मिलने से न सिर्फ यहां के लोगों के चेहरे खिल गए हैं, बल्कि स्वास्थ्य दर भी बेहतर हुई है। स्कूल में बच्चों की उपस्थिति भी पहले से ज्यादा है। कृषि और पशुपालन भी बेहतर हुआ है। थोड़ी सी सूझबूझ और समझदारी से की गई कोशिशों की बदौलत वर्षों पुरानी पानी की समस्या से लोगों को छुटकारा मिल गया। ये पूरी प्रक्रिया इतनी आसान और उपयोगी है कि देश के दूसरे हिस्सों में भी आरओ प्लांट लगाकर पीने के पानी की समस्या को हमेशा के लिए दूर किया जा सकता है।